हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने लीगल चैनल Soch Par Prahaar में। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको मैं मेंटेनेंस पर बचाव बताने वाला हूं। दोस्तों बिल्कुल टू द पॉइंट आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे। एक सिंपल क्वेश्चन है कि हम आज के समय पे 2023 में अपने मेंटेनेंस को कैसे कम कर सकते हैं, कैसे अपना मेंटेनेंस बचा सकते हैं, या अगर कुछ परिस्थिति ऐसे है तो कैसे बंद करवा सकते हैं। तो दोस्तों अब इस पर हम कुछ स्टेप्स अगर लें अपनी तरफ से तो ये काम आज भी हो सकता है। आज भी हम अपने मेंटेनेंस को बहुत डाउन कर सकते हैं और आज भी अगर कुछ परिस्थिति ऐसी है जहां पे मेंटेनेंस को बंद भी करा सकते हैं। होता क्यों नहीं? क्योंकि हम कुछ गलतियां करते हैं। अब ये सारी चीजों को आज की इस वीडियो में बिल्कुल खुल के मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आपको इस गलतियों से बचना है और कैसे आपको आगे चलना है ताकि मेंटेनेंस का भार आप पर कम से कम पड़े। तो दोस्तों आखिरी तक वीडियो में बने रहिएगा। अभी तक भी चैनल को Subscribe नहीं किया है तो चैनल को Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल पर जरूर क्लिक कर लें ताकि इस चैनल पर आने वाली इस प्रकार की वीडियोस की जानकारी सबसे पहले निरंतर आपको मिलती रहे। दोस्तों देखिए, जब मेंटेनेंस का केस आपके ऊपर दर्ज होता है तो पिटीशन के अंदर एक पूरी स्टोरी लाइन लिखी जाती है। अगर मैं एक वोटिंग कराने बैठ जाऊं ना कि लोग बताएं कि उस स्टोरी लाइन में से कितना परसेंट पार्ट सच्चा होता है, तो लोग कहते हैं कि भाई सर केवल शादी की डेट ही सच्ची है, बाकी सारा झूठा है और आखिरी में मेंटेनेंस मांग लिया। यानी देखिए, एक मामला तो वो होता है कि जहां पर एक्चुअल में पत्नी प्रताड़ित है, वो पैसा मांग रही है कि भाई उसको भरण पोषण के लिए चाहिए। एक है कि आप पे 10 इल्जाम झूठे लगा के कि आपने उसे घर से निकाल दिया जबकि खुद जाकर के रह रही है, फिर आपसे पैसा मांगती है। तो जब वो इतना गलत करने से कोई परहेज नहीं कर रही है तो जाहिर सी बात है आप भी अपना बचाव करने से किसी प्रकार का परहेज मत कीजिए। लॉ के मिसयूज को हम सभी को रोकना है। तो है क्या दोस्तों, देखिए गलती ये होती है कि लड़का जब मेंटेनेंस के केस की पिटीशन उसके पास आता है और रिप्लाई फाइल करता है तो वो अपनी तरफ से बिल्कुल सही वर्जन जो एक्चुअल में हुआ होता है वही लिख करके कोर्ट में दे देता है कि भाई ये मेरा वर्जन है। होता क्या है कि लड़के की जो सैलरी है उसने सैलरी मेंशन कर दी, जो इन्वेस्टमेंट है वो सब मेंशन कर दिया, और साथ ही वह सोचता है कि मैं अगर अपने खर्चे या अपने डिपेंडेंट के खर्चे दिखा दूंगा तो मेरा बहुत बड़ा बचाव हो जाएगा। सच्चाई यह है कि आपका कोई भी बचाव नहीं होने का। आपका खर्चा, आपके डिपेंडेंट जो कोई भी है उन सबको दरकिनार करते हुए एक पर्टिकुलर परसेंटेज आज के समय पे फिक्स है कि इतना मेंटेनेंस तो बांधना ही है। तो ऐसे में आपकी वो सारी की सारी चीजें वहीं धरी रह जाती हैं कि मेरे पास तो ये एविडेंस है, मेरे पास तो ये एविडेंस है, मैं इसके पूरे केस को झूठा साबित कर दूंगा, और हाथ आपके कुछ भी नहीं लगता। तो इसलिए जब आपने देख लिया कि सामने वाला झूठे तथ्यों के आधार पर कोर्ट में आया है, क्लीन हैंड से कोर्ट में नहीं आया, तो आपको भी अपना बचाव करना है, क्योंकि ऐसे तो आदमी गलत तरीके अपना करके आपसे पैसा जितना चाहे एक्सटॉर्ट कर सकता है। ये मेंटेनेंस का कानून नहीं है। मेंटेनेंस का कानून तो था जहां पर एक पत्नी जो है वो अपना भरण पोषण करने में सक्षम नहीं है, उसको दिया जाए। आजकल आप देखिए कि लड़की पीएचडी है, लड़की मास्टर है, लड़की कई बार जॉब भी कर रही है, अच्छी खासी उसकी एजुकेशन, अच्छा खासा कमाने में सक्षम और खुद से जाके वहां गई है। कई बार आपको ऐसा भी पता चलता है कि पत्नी का एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर था और जैसे आपने पकड़ लिया आपका घर छोड़ के चली गई और 125 का केस कर दिया। तो ऐसे मामलों में क्या मेंटेनेंस देना उचित है? तो अब आपको मैं ये बता रहा हूं कि कैसे बचाव करना है। तो जो आप ट्रेडिशनल तरीके अपना रहे हो सबसे पहले तो उसको छोड़ दो। रिप्लाई बिल्कुल भी ऐसे सबमिट मत करो कि पिटीशन आई और अगली डेट पे जाके रिप्लाई फाइल कर दिया।
सिस्टमेटिकली सोचो कैसे। देखिए, आपके पास कुछ चीजें होती है, जैसे कि एक आपकी सैलरी स्लिप होती है, यदि आप सैलरीड है उसको आप नहीं छुपा सकते, उसको तो आपको कोर्ट में देना पड़ेगा कि भाई ये मेरी सैलरी है, और वो सैलरी जिस अकाउंट में आपकी आती होगी उस अकाउंट को आप छुपा नहीं सकते, वो अकाउंट भी आपको कोर्ट में देना पड़ता है। देखिए, आदमी जो भी बचत करता है ना अपनी, किसी तरह से कुछ पैसा बचाता है, सेविंग्स करता है, कहीं पे म्यूचुअल फंड में डाल देता है, शेयर में, सब अपने परिवार के लिए करता है। लेकिन जब परिवार ही आपके खिलाफ हो जाए, जब परिवार ही आप पे झूठी कहानियां करके आपका पैसा खाना चाहे, तो ऐसे केस में वो परिवार कहलाएगा ही नहीं। तो आपने जो अपनी रात दिन की मेहनत से कई सालों से हो सकता है कुछ सेविंग करी हो, वो बर्बाद करने का कोई मतलब नहीं है। और इन सारी चीज़ों को जब आप कोर्ट में प्रेजेंट करते हो तो आपकी स्थिति को सामने वाली पार्टी बहुत बढ़ा चढ़ा के दिखाती है, भले वो आपकी पिछले दस साल की सेविंग हो। तो ऐसे में सबसे बेहतर है कि आप अपनी सारी सेविंग वगैरह डिस्पोज कर दो, अपनी जो एफडी है डिस्पोज कर दो, अपने शेयर्स का पैसा डिस्पोज कर दो, म्यूचुअल फंड का पैसा डिस्पोज कर दो, जितने भी एक्स्ट्रा आपने अकाउंट्स खुलवा रखे सब बंद कर दो। अननेसेसरी इतना सब कुछ कोर्ट में देके फायदा नहीं है। मेन चीज है आपकी सैलरी स्लिप और केवल वो बैंक अकाउंट जिसमें सैलरी आती है, केवल इतना ही आपके हाथ में होना चाहिए और यही आपको कोर्ट में प्रेजेंट करना है। आपका एफिडेविट में आपसे मांगा जाता है आपकी सैलरी स्लिप, उसमें कोई घपला नहीं करना, कोई झूठ कोर्ट को नहीं बोलना, सही सैलरी स्लिप आपको देनी है और वो बैंक स्टेटमेंट देना है। सैलरीड पर्सन के केस में एक माइनस पॉइंट यही है कि वो अपनी सैलरी तो किसी भी तरह से कम नहीं कर सकते, ज़्यादा नहीं कर सकते, छुपा नहीं सकते और ऐसा करना भी नहीं चाहिए। तो आपका जो सैलरी है, सैलरी के बेस पे ही आपका मेंटेनेंस कैलकुलेट होगा, जो कि एक रीजनेबल अमाउंट होगी। लेकिन वहीं पे अगर पता चलता है कि आपके पास पचास लाख की प्रॉपर्टी है, आपके पास कुछ और है, आपके पास कुछ और है, तो वो एक इंप्रेशन कोर्ट पे आता है कि तो बहुत अच्छा सक्षम आदमी है, और कई बार देखा जाता है कि गलत मेंटेनेंस का अमाउंट बन जाता है। तो यानी मेंटेनेंस केस में एंटर होने से पहले आपको मेंटेनेंस का नोटिस आया या नहीं आया, लेकिन ये एक सौ एक परसेंट निश्चित है कि यदि आपकी पत्नी से आपका मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट हो गया है तो वो मेंटेनेंस का केस तो डालेगी ही डालेगी, तो ये तो सुनिश्चित होता है ना। तो जैसे ही आपका डिस्प्यूट हुआ वैसे ही आप ये सारे काम कर लें। एक्स्ट्रा जितने भी आपके इन्वेस्टमेंट है वो सब हटा लें, एक्स्ट्रा अकाउंट हटा लें, एक्स्ट्रा प्रॉपर्टी है वो सब हटा लें, अपने नाम पे कुछ भी आपके नहीं होना चाहिए, केवल आपकी सैलरी और वो बैंक अकाउंट होना चाहिए जिसमें सैलरी आती है। और उस बैंक अकाउंट में भी केवल सैलरी की ही ट्रांजैक्शन आप रखिए, इधर उधर की कोई भी ट्रांजैक्शंस आप मत रखिए। जब भी आपका मेंटेनेंस का केस होगा आप वही चीज कोर्ट में दीजिए और एक रीजनेबल मेंटेनेंस आपके ऊपर बंधेगा। दूसरी चीज दोस्तों, जहां पे कुछ लोग ऐसे होते हैं जो सैलरीड पर्सन नहीं होते हैं, बिजनेसमैन होते हैं, उनके पास उनकी इनकम का प्रूफ केवल आईटीआर ही होता है। तो उनके लिए भी सेम चीज है, यदि उनके पास भी एक्स्ट्रा चीजें हैं तो सबसे पहले तो इनको रिमूव कर दें मेंटेनेंस केस आने से पहले ही, या मेंटेनेंस केस आपको रिसीव हो चुका है उसके बाद भी रिमूव कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कोर्ट के एफिडेविट में आपको झूठ नहीं बोलना है और अपनी जो आईटीआर है उसको धीरे धीरे आप लेस करें, क्योंकि इस तरह से तो कई बार ऐसा भी होता है कि जो पत्नी होती है वो दस ही दिन आपके साथ रही होती है और दस दिन आपके साथ रहने के बाद वो आपकी इनकम के इतने बड़े पार्ट की अधिकारिणी बन जाती है। और सबसे बड़ी बात है, हमारे यहाँ पे कानून ऐसा है कि कानून को इस चीज से कोई फर्क नहीं पड़ता, इसके लिए कोई कंडीशन नहीं है। कम से कम ये होना चाहिए कि पत्नी तीन साल तो निवास करी हो साथ में, ताकि वो पत्नी कहलाने का वो तो रखे। अब लड़की आई, दस दिन रही, कुछ मामलों में तो इवन दो दिन रही। एक मामला मेरे पास चल रहा है अलीगढ़ का, वहां पर लड़की केवल एक दिन भी नहीं रही, शादी हुई और मायके चली गई वहीं से, और आज सारे केसेज करने को कह रही है, सब कुछ डालने को कह रही है। तो आज के समय पे बहुत बुरा हाल हो रखा है। तो ऐसे में अपना बचाव बहुत जरूरी है। जितना एटलीस्ट आप कर सकते हो लीगली उतना तो करो, इलीगली आपको कुछ नहीं करना। आपकी प्रॉपर्टी है, आप बेच देते हैं, लीगल है। आपके पास कोई इन्वेस्टमेंट है, आपकी एफडी है, आप उसको तुड़वा कर पैसा यूज कर लेते हैं, बिल्कुल लीगल है। ये सब चीजें इलीगल नहीं है और इलीगल मैं अपने videos में कुछ बताता भी नहीं हूँ। जो भी चीज आपको बताऊंगा वो लीगल होगी और आपके बचाव के लिए होगी। तो आप इतना करके तो देखिए। आप देखिए बहुत सारे मामले होते हैं कि जहाँ पे सैलरी कम होती है लेकिन बंदे की जो मेंटेनेंस है वो ज़्यादा लगा दी जाती है और उसमें जस्टिफिकेशन दे दिया जाता है कि इसके पास ये है, ये है, जिससे इसकी आर्थिक स्थिति बहुत मजबूत प्रतीत होती है। उन सब चीज़ों को भी लेकर के मेंटेनेंस की अमाउंट जो है रेज हो जाती है। तो आपको ऐसा नहीं करना, आपको ये ध्यान रखना है कि जो भी मेंटेनेंस आपके ऊपर लगता भी है वो केवल आपकी सैलरी के बेस पे ही लगे और नहीं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको जानकारी अच्छी लगी होगी और आप इस जानकारी को यूज करके अपना बचाव भविष्य में कर सकेंगे। चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं। तब तक के लिए good bye and thank you for watching, take care.